हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का studyiq पर। studyiq के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरधालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूँ। दोस्तों, आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे पूछ सकते हैं। जिस विषय पे हम बात करने वाले हैं वो दरअसल Lakhpati self help group women, S H G, Lakhpati S H G women, ये एक नया इनिशिएटिव है। इसके विषय विषय में हम लोग बात करेंगे। क्या है ये Lakhpati self help group women, विस्तार से इसको इस आर्टिकल में जो है हम समझने वाले हैं। साल का सबसे बड़ा फेस्टिवल, साल की सबसे बड़ी सेल आपके लिए आ चुकी है। कुछ लास्ट डेज बाकी हैं सेल के, तो एट्थ ऑफ नवंबर तक अगर आप एनरोल करते हैं किसी भी कोर्स में studyiq पर, आपको मैसिव डिस्काउंट जो है वो मिल पाएंगे। तो इस सुनहरे मौके को मिस मत कीजिए। आर्टिकल कहता है to bring a sharper focus on moving women to the higher economic order, the Ministry of Rural Development launched an initiative on creating Lakhpati Self-Help Group Women to enable rural self-help group women to earn at least rupees 1 lakh per annum. नाम से समझ आता है, अब इसको हम कनेक्ट अगर करेंगे लखपति, लखपति हिंदुस्तान में हर वो व्यक्ति है जिसके पास 1 लाख रुपया है वो लखपति कहलाता है, जिसके पास करोड़ रुपए है वो करोड़पति कहलाता है। तो Lakhpati self help group women. केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ rural development, इस मंत्रालय के द्वारा इस पहल को जो है, इस इनिशिएटिव को जो है वो स्टार्ट किया गया है। यहां पर Lakhpati self help group women initiative जो है ये उद्देश्य रखता है कि भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में हर वो महिला जो किसी self help group से, shg से जुड़ी हुई है, उनको हम इस तरीके से सक्षम बनाएं कि कम से कम साल का 1 लाख रुपया वो जो है वो अर्न करें। एटलीस्ट 1 लाख रुपीस पर एनम जो है वो उनकी अर्निंग जो है वो हो पाए। प्रति वर्ष कम से कम 1 लाख रुपए कमाने के लिए उनको सक्षम जो है वो बनाया जा सके। self help group, स्वयं सहायता समूह। अब जानते हैं ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर महिलाएं जो हैं वो आपस में मिलकर के अलग-अलग प्रकार की आर्थिक गतिविधियां जो है वो करती हैं। जैसे इस तस्वीर में हम देख पा रहे हैं ये महिलाएं मिलकर के बांस की टोकरियां बना रही हैं। इन टोकरियों को बाद में बेचा जाता है और अल्टीमेटली इससे कुछ इनकम जो है वो इनको मिलती है। तो इस तरीके से अलग-अलग प्रोडक्ट्स बना करके, उत्पाद बना करके ये महिलाएं जो हैं वो अपने लिए आजीविका के नए-नए साधन जो है वो खोजती हैं। ये मिल करके एक दूसरे के साथ, एक दूसरे की मदद से इस तरीके के इनिशिएटिव्स ये चलाती हैं। इनको जो है वो self help groups के रूप में जाना जाता है। इन self help groups की महिलाओं की इनकम जो है उसको एक लेवल तक ले जाने के लिए ये योजनाएं जो है वो काम करेंगी। For the realisation of this ambitious goal the ministry has envisioned livelihood support to 25 million rural self help group women in next 2 years.
उद्देश्य क्या है? महत्वाकांक्षी लक्ष्य रखा गया है कि महिलाएं जो हैं उनको कम से कम एक लाख रुपए की इनकम जो है, अगर वो self help group में किसी भी प्रकार का काम कर रही हैं तो उनको कम से कम एक लाख रुपए की इनकम जो है वो मिलनी चाहिए। इस महत्वाकांक्षी लक्ष्य को पूरा करने के लिए सरकार जो है, मंत्रालय जो है, अगले दो साल में 25 मिलियन यानी ढाई करोड़ ग्रामीण सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी हुई महिलाओं की आजीविका को मदद करने की एक गोल जो है, एक एम्बिशियस गोल जो है उसको सेट कर रहा है। यहां पर करीब 25 मिलियन ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को मदद मिलेगी ताकि उनकी एनुअल इनकम जो है वो कम से कम एक लाख रुपए तक जो है वो पहुंचाई जा सके। As of date, 6,768 blocks have been covered under the program with mobilizing 7.7 crore women into 70 lakh self-help groups. देश भर के 6,768 ब्लॉक्स में करीब सात करोड़ सत्तर लाख महिलाओं को 70 लाख self help groups में जो है वो जोड़ा गया है। देश भर के करीब 70 लाख स्वयं सहायता समूह self help groups में इन महिलाओं को जो है वो जोड़ा गया है ताकि उनके साथ जुड़ करके ये सात करोड़ महिलाएं जो है वो अपने लिए व्यवसाय, अपने लिए रोजगार जो है वो तलाश सके। Under the mission, poor women of different cross-section of class and caste form into self-help groups and their federations, providing financial, economic and social development services to their members for enhancing their income and quality of life. इस योजना के अंतर्गत समाज के विभिन्न वर्गों को, विभिन्न जातियों की महिलाओं को स्वयं सहायता समूहों के साथ शामिल किया जा रहा है, जहां पर ये self help groups उन महिलाओं की आर्थिक स्थिति को, उनके सामाजिक विकास को बढ़ावा देंगे ताकि वो जीवन अपना जो है समाज में इज्जत के साथ में, स्वाभिमान के साथ में जो है वो जी सके, उनके क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो बढ़ सके। From providing initial capitalization support, the self-help groups are being credited to, to the tune of almost 80,000 crore rupees annually. ये सारे के सारे self help group, स्वयं सहायता समूह देश भर के, ये मदद कर रहे हैं और आगे भी करेंगे ऐसी महिलाओं को जो इन स्वयं सहायता समूहों के साथ जुड़ती हैं कुछ करने के लिए, कोई रोजगार, कोई व्यवसाय, चाहे छोटे लेवल का चाहे बड़े स्तर का हो, उसके लिए जो महिलाएं इनके साथ जुड़ती हैं उनको पूंजीकृत करने के लिए, उनको प्रारंभिक पूंजी जो है, इनिशियल कैपिटल प्रोवाइड करने के लिए ये स्वयं सहायता समूह जो है वो काम करते हैं। तो सरकार की ओर से इनको हर साल करीब अस्सी हजार रुपए, अस्सी हजार करोड़ का जो है वो एक बेनिफिट जो है वो मिलता है। इनको इस अस्सी हजार करोड़ की तर्ज पर जो है वो हेल्प जो है वो मिलती है ताकि ये further in self help groups को जो है वो हेल्प हेल्प कर सके, इन महिलाओं को जो है सशक्त बना सके ताकि किसी भी प्रकार के व्यवसाय में उनको इनिशियल कैपिटल जो है वो मिल सके।
Over the years, this money borrowed by self-help groups through bank capitalization support is now being used for creating diversified livelihood opportunities. काफी सारे वर्षों में ये पूरी की पूरी पूंजी जो पूरा का पूरा कैपिटल जो इन self help groups को मिला है विभिन्न बैंक्स के द्वारा, अब इसका इस्तेमाल जो है अलग-अलग प्रकार के विविध आजीविका के अवसर पैदा करने के लिए किया जा रहा है। ये आजीविका के अवसर किसको मिलेंगे? ये लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं उन महिलाओं को जिनकी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, जो इन self help groups के साथ में, स्वयं सहायता समूहों के साथ में जुड़ी हुई हैं। और अब पहले बेसिक एक कंसेप्ट था कि महिलाओं को self help groups में जोड़े, अब एक मिनिमम इनकम की ओर हम लोग जो है वो जा रहे हैं कि कम से कम साल की एक लाख रुपए इनकम जो है वो इन महिलाओं की होनी चाहिए। इस वजह से इसको Lakhpati self help group women जो है वो नाम दिया गया है। It is realized that for ensuring a sustainable livelihood and dignified life of women self-help group members, there is a need to make concentrated effort for ensuring at least 1 lakh rupees income per household that is enabling them to become Lakhpati. मैंने आपको पहले भी बताया, हिंदुस्तान के अंदर किसी के पास अगर लाख रुपया है वो लखपति कहलाता है, किसी के पास करोड़ रुपए है वो करोड़पति कहलाएगा। तो कम से कम एक लाख रुपया प्रति वर्ष अगर इन महिलाओं को हम इनकम इंश्योर कर सकते हैं, सुनिश्चित कर सकते हैं कि हर साल कम से कम एक लाख रुपया वो कमाएं, तो वो एक डिग्निफाइड लाइफ जो है वो जी सकेंगे, एक स्थायी आजीविका और सम्मानजनक जीवन उनके लिए हम सुनिश्चित कर पाएंगे। और साथ ही साथ उनको एक लाख रुपया सालाना देकर के हम लखपति की कैटेगरी में जो है वो ले आएंगे। बीइंग अ लखपति, एक लखपति होना अपने आप में उन महिलाओं के लिए एस्पिरेशन और इंस्पिरेशन दोनों बनेगा। The figure of rupees one lakh is both aspirational and inspirational for rural self help group women. ग्रामीण क्षेत्रों में स्वयं सहायता समूहों से जुड़ी हुई महिलाएं जिनकी इनकम जो है वो बहुत ही कम होती है, पाँच सौ या हजार रुपए या दो हजार रुपए महीने की इनकम जो है वो शायद ये महिलाएं अर्न करती हैं। अगर उनको साल भर में एक लाख रुपए तक की इनकम पे हम पहुंचा देते हैं, इस प्रकार के आंकड़ों तक ले जाते हैं, तो ये उनके लिए आकांक्षी भी होगा और प्रेरणादायक भी होगा। वो एस्पायर भी करेंगी और इंस्पायर भी होंगी एक दूसरे को देख करके, अगर उनके आसपास में इस तरीके के स्वयं सहायता समूहों से जुड़ करके कुछ महिलाएं साल के लाख रुपए तक की इनकम जो है वो अर्न कर रही होंगी। तो इस वजह से ये इंपॉर्टेंट स्कीम जिसको सरकार की ओर से, ग्रामीण विकास मंत्रालय की ओर से शुरू किया गया है, Lakhpati self help group women, इस इनिशिएटिव को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे। I hope हमको ये आर्टिकल जो है वो समझ में आया होगा। साल की सबसे बड़ी सेल दिवाली धमाका सेल studyiq पे चल रही है। चंद दिन रह गए हैं इस सेल के, और अगर आप लाभ उठाना चाहते हैं, मैसिव डिस्काउंट्स के साथ आप हमारे कोर्सेज में Enrol करना चाहते हैं, तो यही बेस्ट टाइम है। एट्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले इन कोर्सेज में Enrol कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को हमारे साथ studyiq के साथ बेहतर बनाइए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।